2014 से बहुत कम पत्रकारों ने सरकार की नीतियों और प्रशासन को लेकर मोदी से कड़े सवाल पूछे। 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान Zee News, Times Now, ABP News, News 18, News Nation और द इंडियन एक्सप्रेस एवं अन्य संस्थानों के पत्रकारों ने मोदी का इंटरव्यू किया, लेकिन किसी ने भी प्रधानमंत्री मोदी से क्रॉस क्वेश्चन नहीं किया। इनमें से अधिकांश पत्रकारों ने भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में फ्रांस की कंपनी डसाल्ट एविएशन से 36 राफेल विमान खरीद में भ्रष्टाचार के आरोपों से संबंधित कोई सवाल नहीं पूछा। ऐतिहासिक तौर पर देखें तो भारतीय Media ने सत्ता में विराजमान लोगों के प्रति हमेशा ही नरम रुख अख्तियार किया है। उनका ये रवैया पत्रकारिता के उन मूल्यों के खिलाफ है जिनका उल्लेख भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किया था। आजादी के पहले Dr.Ambedkar ने मूक नायक, बहिष्कृत भारत और जनता जैसे प्रकाशनों की शुरुआत की और राजनीतिक नेताओं के प्रति Media की भक्ति की निंदा की। उन्नीस में Dr.Ambedkar ने कहा था कि भारतीय पत्रकारिता अपने नायकों के स्तुतिगान करने वाले लोगों द्वारा की जाती है। नवंबर उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा में अपने अंतिम भाषण में Dr.Ambedkar ने घोषणा की थी, भक्ति या नायक वंदना निश्चित तौर पर बर्बादी का रास्ता है जो तानाशाही की ओर ले जाता है। बावजूद इसके आने वाले दशकों में भारतीय Media ने इस चेतावनी को नजरअंदाज किया और पूर्व की ही भांति सत्ता के शिखर पर विराजमान लोगों की वंदना जारी रखी। जून 1975 और मार्च 1977 के बीच जो आपातकाल जारी था, इस दौरान इंदिरा गांधी के नेतृत्व वाली सरकार की खिलाफत करने वाले सभी प्रकाशनों को बंद करवा दिया गया था। द इंडियन एक्सप्रेस और द स्टेट्समैन जैसे प्रकाशनों ने Media के खिलाफ सरकार की नीतियों से लोहा लिया, लेकिन Hindustan Times, Times of India और आनंद बाजार पत्रिका जैसे समाचार पत्रों ने इंदिरा गांधी सरकार के आगे घुटने टेक दिए और बेटे संजय गांधी को मजबूत नेता की तरह पेश करने वाली खबरें प्रकाशित की। Dr.Ambedkar का मानना था कि पूर्व में कभी भी नायक वंदना के लिए देश के हितों का बलिदान उस तरह नहीं किया गया जैसे अब किया जाता है। इससे पहले कभी भी अंधभक्ति इतनी विकराल नहीं थी जितनी आज के भारत में है। पुणे के अपने भाषण में Dr.Ambedkar ने भारतीय पत्रकारिता को व्यवसाय बताया था और कहा था, इसका कोई नैतिक काम नहीं है, ये सिर्फ कहानियां बनाती है, ये स्वयं को जनता का जिम्मेदार सलाहकार नहीं मानती। इमरजेंसी या आपातकाल खत्म हो जाने के सालों के बाद भी भारतीय प्रेस प्रभुत्वशाली व्यक्तियों के महिमा मंडन में पूर्व की तरह ही लगा रहा। बहुत से प्रकाशनों ने 1999 से 2004 तक प्रधानमंत्री रहे दिवंगत नेता अटल बिहारी वाजपेयी का महान राजनेता कहकर महिमा मंडन किया, लेकिन इसने वाजपेयी की सांप्रदायिक बयानबाजी पर बहुत कम सवाल उठाए। Media ने हमेशा सुनिश्चित किया है कि कुछ नेताओं को हमेशा अधिक तवज्जो दी जाए। पुणे के अपने भाषण में Dr.Ambedkar ने भारतीय पत्रकारिता को व्यवसाय बताया था और कहा था कि इसका कोई नैतिक काम नहीं है, ये सिर्फ कहानियां बनाती है, ये स्वयं को जनता का जिम्मेदार सलाहकार नहीं मानती।